हेलो दोस्तों, आज हम आप लोगों से दानवीर salman khan के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, इस मुश्किल घड़ी में मजदूरों के लिए बहुत सारे सुपरस्टार जो है खड़े हुए हैं। उन्होंने बहुत ही हाथ खोलकर जो है दान दिए हैं, जिसमें अक्षय कुमार भी शामिल है, वो हमेशा दान करते हैं। लेकिन आप salman khan के बारे में आपको आज जानना होगा कि उन्होंने मजदूरों के लिए जो है क्या किया है इस लॉकडाउन की स्थिति में। उससे पहले हम आपको एक Indian कंपनी का जो है जुगाड़ के बारे में बताते हैं, जिसने चाइना की कंपनी को फेल कर दिया है। तो दोस्तों, कुछ ऐसा हुआ है, चाइना की एक कंपनी थी, साबुन फैक्ट्री थी। उस साबुन फैक्ट्री में जो है बिना साबुन के जो है प्लास्टिक की टिकिया जो जो साबुन की होती है, वो बिना साबुन की ही वो पैकेट पैकिंग करके चला गया आगे। बॉक्स जो है बिना पैकिंग के ही चला गया, उसमें मटेरियल कुछ भी नहीं था, बस प्लास्टिक प्लास्टिक थे, वो आगे निकल गया। जब वो मार्केट में पहुंच गया तो फिर जब देखा गया कि ये तो पूरा का पूरा खाली है, तो फिर उस हिसाब से जो है उस पर केस कर दिया गया। उस कंपनी को उस छोटे से वेंडर ने केस कर दिया कि मुझे जो है खाली डब्बे ही भेज दिया गया है, जिससे उस कंपनी को उस मुआवजे के लिए जो है उसकी कंपनी का रेपुटेशन खराब ना हो, तो उसके लिए मुआवजे के तौर पर उसे 20 लाख रुपए दिए गए दिए। फिर उसके बाद ये कंपनी ने ये डिसाइड किया कि ये भविष्य में ऐसी गलती फिर से ना हो, तो उसने जो है एक स्कैनर यूज किया, एक 40 लाख रुपए लगाकर स्कैनर बनाया गया, जिससे कि वो स्कैन कर सके अपने प्रोडक्ट को कि उसमें साबुन जो है भरा हुआ है या नहीं, वो प्लास्टिक खाली है। अब मैं आपको ऐसी ही घटना अपने देश की बताते देश का बताता हूँ। पंजाब में ऐसा ही एक घटना हुआ है जिसमें कि फैक्ट्री से इस तरह की जो है खाली पन्नियां ही चली गई और साबुन उसमें बिल्कुल भी नहीं गया। तो फैक्ट्री ने भी इसका समाधान निकाला। उन्होंने क्या किया वो आप सुनिए। उन्होंने एक बड़ा सा फैन, जिसको हम फराटा बोलते हैं, उन्होंने मशीन के आगे वो फराटा लगा दिया जहां से वो साबुन की टिकिया बाहर आती थी। जब वो टिकिया अगर खाली होगी, प्लास्टिक खाली होगी, तो हवा के दबाव से जो है वो प्लास्टिक उड़ जाएगी, जिससे कि पता चल जाएगा क्या खाली है और कौन सा जो है टिकिया भरा हुआ है साबुन की टिकिया से। तो दोस्तों, ये जुगाड़ आपको कैसा लगा ये आप कमेंट में जरूर बताना। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं salman khan की कि उन्होंने क्या किया है दिहाड़ी मजदूरों के लिए। उन्होंने पच्चीस हजार दिहाड़ी मजदूरों का बैंक अकाउंट नंबर खुद से मंगवाया मंगवाया है खुद अपने पास। उन्होंने कहा है मैं इन पच्चीस हजार बैंक अकाउंट में नौ हजार रुपए डालूंगा तीन महीने तक। तो सोचो दोस्तों, जैसे और सभी लोग भी मदद कर रहे हैं, salman khan भी इसकी मदद के लिए आगे आए हैं। और salman khan और इससे भी अलावा, इसके अलावा भी बहुत सारे ह्यूमन बीइंग के तहत बहुत सारे जो है दान करते हैं। वो ह्यूमन बीइंग नामक एक चेन चलाते हैं जिसमें गरीबों का पालन पोषण किया जाता है, उनकी हेल्प किया जाता है। तो ऐसे ही लोगों का जो है आपको सपोर्ट करना चाहिए, उनकी ही मूवी देखनी चाहिए और उनको ही आगे सपोर्ट करना चाहिए, उनको आगे बढ़ाना चाहिए, क्योंकि वो हमारे देश के लिए हमेशा खड़ा रहते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरी बातों से सहमत हो तो लाइक जरूर करें इस वीडियो को, और ऐसी ही छोटी-छोटी और महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।